नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप एशिया News Raftaar से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को काशी तमिल संगमम का उद्घाटन करते हुए इसे गंगा यमुना के संगम की भांति पवित्र और सामर्थ्यवान बताया। महादेव की नगरी काशी में सभी का काशी तमिल संगमम में हृदय से स्वागत करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि विश्व के सबसे प्राचीन जीवंत शहर काशी की पावन धरती पर आप सभी को देखकर आज मन बहुत प्रसन्न हो गया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारे देश में संगमों की बड़ी महिमा और बड़ा महत्व है। नदियों और धाराओं के संगम को लेकर विचारों और विचारधाराओं, ज्ञान और विज्ञान और समाजों, संस्कृतियों के हर संगम को हमने सेलिब्रेट किया है। नरेंद्र मोदी शनिवार को नए डोनी पोलो हवाई अड्डे का उद्घाटन किया, जो अरुणाचल प्रदेश में पहला ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर से करीब 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित यह हवाई अड्डा इस सीमावर्ती राज्य को वाणिज्यिक उड़ानों के जरिए देश के अन्य शहरों के साथ तथा अरुणाचल प्रदेश के अन्य हिस्सों को हेलीकॉप्टर सेवाओं के माध्यम से जोड़ेगा। भाजपा ने उन वीडियो पर आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल की चुप्पी पर शनिवार को सवाल उठाया, जिसमें तिहाड़ जेल में बंद मंत्री सत्येंद्र जैन कोठरी में कथित तौर पर मालिश कराते और आगंतुकों का स्वागत करते दिखाई देते हैं। भाजपा के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने सोशल मीडिया पर वायरल इस वीडियो का हवाला देते हुए कहा कि आम आदमी पार्टी स्पा और मसाज पार्टी बन गई है। आम आदमी पार्टी के नेता सत्येंद्र जैन के कथित वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुए हैं, जिनमें वह तिहाड़ जेल में बिस्तर पर लेटे और पैरों की मालिश कराते हुए दिखाई दे रहे हैं। जैन धन शोधन के मामले में आरोप में न्यायिक हिरासत में जेल में है। वीडियो में जैन कुछ दस्तावेज पढ़ते हुए देखे जा सकते हैं, जबकि सफ़ेद टी शर्ट पहने एक व्यक्ति उनके पैरों की मालिश करते दिखाई दे रहा है। इस मामले पर सत्तारूढ़ भाजपा आम आदमी पार्टी पर जबरदस्त तरीके से हमलावर है। इन सब के बीच दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा कि जैन को रीढ़ की हड्डी में चोट के कारण फिजियोथेरेपी की सलाह दी गई थी, लेकिन भाजपा उनकी बीमारी का मजाक बना रही। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने एक ऐसा बयान दिया है जिस पर विवाद खड़ा हो गया है। एक कार्यक्रम में उन्होंने छत्रपति शिवाजी महाराज को पुराने युग की बात बताया और कहा कि नितिन गडकरी आज नए युग के नायक हैं। उन्होंने अंबेडकर और शरद पवार का भी नाम लिया। हालांकि इसको लेकर अब महाराष्ट्र में सियासी बवाल बढ़ सकता है। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए कार्य कर रही समाजसेवी संस्था प्रथम को शनिवार को साल 2021 के लिए इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार प्रदान किया गया। पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने एक कार्यक्रम में प्रथम की मुख्य कार्यपालक अधिकारी रुक्मिणी बैनर्जी को यह पुरस्कार प्रदान किया। इस अवसर पर सोनिया गांधी भी मौजूद रहीं।
गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि कोई भी संगठन या देश अकेले आतंकवाद को नहीं हरा सकता, इसे हराने के लिए वैश्विक समुदाय को एक साथ मिलकर चलना होगा। उन्होंने कहा कि आतंकवाद को अपनी नीति बनाने वाले देशों के खिलाफ कुछ कार्रवाई की गई है। शाह ने कहा कि प्रत्येक देश को युवाओं को कट्टरपंथ की ओर धकेलने वाले संगठनों की पहचान करनी होगी और उनके खिलाफ कार्रवाई करनी होगी। उन्होंने साफ कहा कि भारत में आतंकवाद, नशीले पदार्थों, आर्थिक अपराधों जैसे अपराधों पर राष्ट्रीय वैश्विक डाटाबेस तैयार करने का भी निर्णय लिया है। पाकिस्तान के नए सेना प्रमुख की नियुक्ति को लेकर सरकार में मतभेद बढ़ने के संकेत मिल रहे हैं, क्योंकि सत्तारूढ़ गठबंधन के शीर्ष नेताओं ने इस प्रमुख मुद्दे पर विरोधाभासी बयान दिए हैं। सेना प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा 29 नवंबर को सेवानिवृत्त होने वाले हैं और उनके उत्तराधिकारी की नियुक्ति एक प्रशासनिक विषय है। कानून के तहत मौजूदा प्रधानमंत्री को शीर्ष तीन सितारा जनरलों में से किसी एक का चयन करने का अधिकार होता है। युवा भारतीय टीम को रविवार को दूसरे टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच में न्यूजीलैंड से कड़ी चुनौती का सामना करने की उम्मीद है, जिसमें कप्तान हार्दिक पांड्या की निगाहें कुछ गेम टाइम हासिल करने पर लगी होगी, पर भुवनेश्वर कुमार के सामने भी इस छोटे प्रारूप में बने रहने की कठिन चुनौती होगी। वेलिंगटन में श्रृंखला का शुरुआती मैच बारिश की वजह से रद्द हो गया था और खिलाड़ी यहां मैदान पर उतरने के लिए बेताब हैं। एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति गौतम अडानी ने शनिवार को कहा कि भारत को 1000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने में अंठावन वर्ष का वक्त लगा, लेकिन अब हर 12 से 18 महीनों में वह अपने सकल घरेलू उत्पाद में 1000 अरब डॉलर जोड़ेगा और 2050 तक दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।